स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Rudra GS-World में। हम लोगों ने पिछले क्लासेस में लाइफ प्रोसेसेस का पार्ट फोर तक हम लोगों ने देख लिया था, पार्ट फोर तक हम लोगों ने देख लिया था, ठीक है। आज हम लोग पढ़ रहे हैं पार्ट फाइव, पार्ट फाइव जिसमें हमें क्या डिस्कस करनी है, site of photosynthesis, ठीक है। फोटोसिंथेटिक पिगमेंट के बारे में, कॉम्पोजिशन ऑफ chloroplast के बारे में हम लोगों ने पिछले वीडियो में देख रखा है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप पहले जाइए प्लेलिस्ट में जाकर पार्ट फोर तक सारा वीडियो सीक्वेंस से देख लीजिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं photosynthesis का साइट, ठीक है, कि photosynthesis होता कहाँ पे है, ठीक है। आप जानते हो कि जितनी भी ग्रीन पार्ट होती है प्लांट की, है ना, वहाँ पे क्या होता है, photosynthesis होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जो है पाए जाने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है, ठीक है। यानी क्लोरोफिल वहाँ पे होते हैं, ठीक है। जहाँ पे क्लोरोफिल होंगे, जहाँ पे है ना क्लोरोफिल यानी कि chloroplast के अंदर क्या होते हैं, क्लोरोफिल पाए जाते हैं, ठीक है। यानी कि अगर chloroplast होंगे तो वहाँ पे क्या होगी, photosynthesis होती है। तो आप जानते हो कि जो लीफ होती है वो क्या होता है, किचन ऑफ द प्लांट होता है ना, किचन ऑफ द प्लांट होता है लीफ, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आज स्ट्रक्चर देखेंगे किसका, chloroplast का, ठीक है। Chloroplast का हम लोग एक स्ट्रक्चर देखेंगे डीपली, ठीक है। उसके बाद आएंगे किस पे, क्लोरो, किस पे, क्लोरो, क्लोरोफिल पे, ठीक है, ठीक है। क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर देखेंगे हम लोग, है ना, क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर देखेंगे, ठीक है। ये ऑलरेडी आप देख भी चुके हो, है ना, क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर जो है आप ऑलरेडी देख भी चुके हो क्लास नाइन्थ में, ठीक है। बट फिर भी आप थोड़ा सा यहाँ पे देख लो, रिवाइज मार लो, है ना। अब सबसे पहले एक लीफ लेते हैं हम लोग, क्या लेते हैं, एक लीफ लेते हैं, ठीक है। लीफ के बारे में आपको डीपली नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि ऑलरेडी ये सब आप लोग देख चुके हो कि क्या पेटियोल होता है, लेमिना किसे कहते हैं, है ना, एपेक्स क्या होता है, ठीक है। वो सब यहाँ मेरा मोटो नहीं है बताना आपको। मुझे क्या करना है, लीफ में से एक क्रॉस सेक्शन लेना है। लीफ में से क्रॉस सेक्शन यानी कि एक काट लेंगे यहाँ से। इस क्रॉस सेक्शन को मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ जूम आउट करके, ठीक है। इस क्रॉस सेक्शन को काट कर यहाँ पे जूम करके दिखाया जा रहा है। आप क्या देख रहे हो कि यहाँ पे क्या है कि जब आप इसको माइक्रोस्कोप में देखोगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में देखोगे आप, तो ये आपको इस तरह का स्ट्रक्चर इसमें नज़र आएगा, ठीक है। ये जो ऊपर वाली जो लाइनिंग होती है ना, इसे क्या कहते हैं हम लोग, क्या कहते हैं, क्यूटिकल कहते हैं। क्यूटिकल आप जानते ही हो, है ना, आउटर एपिडर्मिस में होता है ये, ठीक है, एपिडर्मिस के ऊपर होता है ये, है ना। पिछले क्लासेस में हम लोग इसको देख भी चुके हैं एपिडर्मिस वगैरह को, ठीक है। इसके ठीक नीचे लोअर एपिडर्मिस होता है, ठीक है। क्यूटिकल के ठीक नीचे क्या होता है, लोअर एपिडर्मिस होता है, ठीक है। और नीचे साइड में क्या होता है, सॉरी, क्यूटिकल के ठीक नीचे क्या होते हैं, अपर एपिडर्मिस होता है, और यहाँ पे क्या होता है, लोअर एपिडर्मिस होता है, ठीक है, लोअर एपिडर्मिस होता है। क्लियर है बात?
क्लियर है ना यहाँ तक? चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद ठीक क्या होते हैं, इसके ठीक नीचे, ठीक है, आप देखोगे कि कुछ बंडल लाइक स्ट्रक्चर्स आपको नज़र आती हैं, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, पैलिसेड टिश्यू कहते हैं, पैलिसेड टिश्यू। ये आप टिश्यू चैप्टर में देख चुके हो क्लास नाइन्थ क्लास में, ठीक है। क्लास नाइन्थ में टिश्यू में आपको पढ़ाया गया होगा कि पैलिसेड टिश्यू क्या होते हैं, है ना, ठीक है, और स्पंजी टिश्यू किसको कहते हैं, है ना, ठीक है, पैरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा वगैरह आपको वहाँ पे बताया गया होगा, ठीक है। अब आप क्या देखोगे इसमें कि ये एक स्ट्रक्चर आपको इसमें नज़र आ रही है, ये क्या है, पैलिसेड टिश्यू है। और पैलिसेड के टिश्यू के बाद क्या आते हैं, स्पंज, स्पंजी टिश्यू आते हैं। कौन से टिश्यू आते हैं, स्पंजी टिश्यू आते हैं। और इसके बाद क्या होता है, लोअर एपिडर्मिस होता है, नीचे वाला एपिडर्मिस, ठीक है। क्लियर है बात। अब आप देखोगे कि इनको कंबाइंडली हम लोग क्या कहते हैं, यानी कि पैलिसेड टिश्यू और स्पंजी टिश्यू को कंबाइंडली हम लोग क्या कहते हैं, मैसोफिल टिश्यू कहते हैं। क्या कहते हैं, मैसोफिल टिश्यू कहते हैं। ये जितने भी आप बंडल्स देख रहे हो ना छोटे छोटे, इनमें क्या होते हैं, Chloroplast होते हैं। इनमें क्या होते हैं, Chloroplast. तो ये डॉट, एक डॉट को यहाँ पे अब आपको दिखाया जा रहा है, ठीक है। अब एक इस डॉट को आप देख रहे हो, ठीक है, क्लियर है बात। यानी कि लगभग 72 से 78 के अप्रॉक्स में यहाँ पे पार्टिकल्स पाए जाते हैं एक वाले में, ठीक है। तो यहाँ से एक पार्टिकल को आपको निकाल के दिखाया जा रहा है, यानी कि एक ये क्या है, Chloroplast है। अब इस Chloroplast का इंटरनल आप, है ना, ठीक है, इलेक्ट्रोस्कोपिक आप स्ट्रक्चर देख रहे हो इसका आप, है ना। इसमें आप जब Chloroplast को देखोगे तो इस इस तरह का स्ट्रक्चर आपको नज़र आएगा, ठीक है। Chloroplast का स्ट्रक्चर आपको इस तरह का नज़र आएगा। यहाँ पे आप क्या देख रहे हो इसके स्ट्रक्चर में, ये लाइनिंग क्या है, आउटर लाइन है, ठीक है। ये क्या है, इनर लाइन है, ठीक है, देख रहे हो आप इसी तरीके से, ठीक है। यानी कि ये डबल मेम्ब्रेन से क्या हुआ, घिरा हुआ एक क्या है, ऑर्गेनल है, ठीक है। सेल चैप्टर में इसे भी आपको पढ़ाया गया होगा, किसको, Chloroplast को। Chloroplast को सेल चैप्टर में पढ़ाया गया होगा, मैं पढ़ाऊंगा भी, आपकी एक सीरीज़ जो है क्लास नाइन्थ की भी चल रही है, ठीक है, वहाँ पे भी ये डिस्कस होगा, है ना, वहाँ से भी आप इसको देख सकते हो अच्छी तरीके से, ठीक है। तो आप क्या कहोगे कि ये डबल लेयर्ड मेम्ब्रेन होता है, क्या किसमें पाया जाता है, Chloroplast में, ठीक है। Chloroplast में डबल लेयर्ड मेम्ब्रेन पाए जाते हैं, ठीक है। एक होता है आउटर मेम्ब्रेन और एक होता है इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। दो मेम्ब्रेन से क्या है, ये सराउंडेड होते हैं, घिरे हुए होते हैं, ठीक है। इसके अंदर आप आओगे, ठीक है, तो आपको दिखेगा क्या, राइबोसोम्स दिखते हैं। राइबोसोम, राइबोसोम का टाइप होता है, ठीक है, सेवेंटी एस टाइप। राइबोसोम भी आपको क्लास नाइन्थ में पढ़ाया गया है, मैं भी आपको पढ़ाऊंगा नाइन्थ क्लास वाली सीरीज़ में, आप वहाँ से देखोगे उसको, ठीक है। इसके बाद आपको क्या दिखता है, क्लोरोप्लास्टिक डीएनए दिखता है और आरएनए दिखता है, ठीक है। इसके अंदर डीएनए आरएनए भी होते हैं, ठीक है। इसके बाद आप देखो जो सबसे इंपॉर्टेंट इसमें टर्मोलॉजी है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे, उससे पहले थोड़ा सा और आप देख लो आगे इधर। ये क्या है, स्टार्च, स्टार्च के ग्रेन होते हैं, ठीक है। स्टार्च के इसमें ग्रेन पाए जाते हैं इस, इस तरह के, ठीक है। और उसके बाद आप ये सब देख रहे हो, ये सब क्या है, ये सब, ये सब क्या है आपके, तो आप कहोगे सर ये सब आरएनए है, ये सब आरएनए है, ठीक है। बाकी जितना भी आप ये dot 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 देख रहे हो ना, ठीक है, जितना भी आप प्रोटोजीनियस मैट्रिक्स देख रहे हो ये सब, ठीक है, प्रोटोनीजीनियस मैट्रिक्स जितना भी आप देख रहे हो, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, Stroma कहते हैं। क्या कहते हैं, Stroma, ठीक है। आगे आप इधर आओ, आप यहाँ पे देख रहे हो कि सिक्के, सिक्कों को हम लोग क्या करते हैं, एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर अरेंज कर देते हैं ना, तो ये एक एक सिक्के क्या है, थाइलेकॉइड है। क्या है, थाइलाकॉइड्स। इन थाइलाकॉइड्स के अंदर, इन थाइलेकॉइड्स के अंदर पाए क्या जाते हैं, क्लोरोफिल पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं, क्लोरोफिल, ठीक है। तो ये आपस में इस तरह से एक स्टॉक के रूप में बना हुआ होता है, ठीक है, स्टॉक के रूप में बना होता है, यानी एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक ये अरेंज होते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देख रहे हो कि इस तरह के स्टॉक्स जो हैं और भी मतलब बने हुए हैं, ठीक है। तो इन स्टॉक्स को हम लोग क्या कहते हैं, आप कहोगे सर इसको हम लोग कहते हैं ग्रेनम। क्या कहते हैं, कंप्लीट पूरे इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेनम कहते हैं, ठीक है। यहाँ से एक स्टॉक की बात करेंगे, यहाँ से इसको निकाल कर कहा जा रहा है इसको क्या है, Grana. Grana होता क्या है, ये पूरा का पूरा कंप्लीट, ये आप देख रहे हो ना यहाँ से यहाँ तक, ये पूरे को हम लोगों ने इस तरह से लिया हुआ है, ठीक है, यानी पूरा एक है ना, इसको आपने क्या कहा, एक Grana कहा। Grana क्या होता है, तो आप कहोगे सर ये गुच्छा होता है पूरा, है ना, किसका, थाइलेकॉइड का, ठीक है, स्टॉक ऑफ क्या, थाइलाकॉइड। यहीं पे क्या होता है, लाइट रिएक्शन होती है, यहीं पे क्या होती है, लाइट रिएक्शन होता है, ठीक है, यानी कि लाइट फेज ऑफ photosynthesis कहाँ पे अकर होती है, तो आप कहोगे सर Grana में अकर होती है, ठीक है, Grana में होता है। फिर आप बात करोगे इधर प्रोटोनी, है ना, प्रोटीनी जीनियस जो मैट्रिक्स होती हैं, ठीक है, इसको आप क्या कहते हो, Stroma कहते हो, या फिर इसको मैट्रिक्स भी सिंपली हम लोग बोलते हैं। यहाँ पे क्या होता है, डार्क फेज ऑफ photosynthesis होता है, ठीक है, यानी कि डार्क रिएक्शन यहाँ पे होती है। ये लाइट रिएक्शन, डार्क रिएक्शन कहते किसको है, ये हम लोग पढ़ेंगे कब, जब ठीक इसके बाद एक वीडियो आएगी, ठीक है, पार्ट सिक्स, उसमें हम लोग देखेंगे क्या, मैकेनिज्म ऑफ photosynthesis, उसमें क्या देखेंगे, मैकेनिज्म ऑफ photosynthesis, ठीक है। चलिए बात करते हैं कि photosynthesis जो है उसकी साइट क्या है। तो आप कहोगे photosynthesis only occur in those cells which contain chloroplast, ठीक है। photosynthesis उन्हीं सेल्स में होती है जो क्या कंटेन करते हैं, क्लोरोफिल कंटेन करते हैं, यानी जिनमें क्लोरोफिल नहीं होगी ऑब्वियसली वहाँ पे क्या होगा, photosynthesis नहीं होगा, ठीक है, क्लियर है बात। फिर आप कहोगे these green coloured plastids, plastid in the sense what, green coloured plastids in the sense you can say we are talking about chloroplast, ठीक है, यानी कि these chloroplast are not found, these chloroplast are not found in upper and lower epidermis, ठीक है। ये जो आप देख रहे हो फिगर में, ठीक है, लोअर एंड अपर एपिडर्मिस जो है ना, इसमें क्या है, Chloroplast नहीं पाए जाते, ठीक है। Chloroplast पाए किसमें जाते हैं, ये जो मेसोफिल टिश्यू देख रहे हो ना आप, मेसोफिल टिश्यू, ठीक है, मेसोफिल टिश्यू यानी इन द सेंस what, आप कहोगे पैलिसेड टिश्यू और स्पंजी टिश्यू में ही क्या पाए जाते हैं, Chloroplast पाए जाते हैं, ठीक है।
कहाँ गया? They are not found in upper and lower epidermis of green leaf, ठीक है। तो ये पाए कहाँ जाते हैं? आप कहोगे they occur in mesophyll cells. किसमें पाए जाते हैं? मेसोफिल सेल्स। मैंने ऊपर भी बताया कि मेसोफिल सेल्स जो हैं दो पार्ट में है, यानी कि आप पैलिसेड टिश्यू और स्पंजी टिश्यू दोनों को एक साथ आप क्या करते हो? मेसोफिल सेल्स कहते हो, ठीक है। That occupy space between these epidermis, यानी कि आप कहोगे कि जो मेसोफिल सेल्स हैं कहाँ पे लोकेटेड होते हैं, तो आप कहोगे सर अपर एपिडर्मिस और लोअर एपिडर्मिस, है ना, upper lower, lower epidermis upper epidermis के बीच में कौन पाए जाते हैं, तो आप कहोगे सर मेसोफिल सेल्स पाए जाते हैं, ठीक है। इन्हीं में क्या होता है? Chloroplast पाए जाते हैं, ठीक है, क्लियर है। इन्हीं में क्या पाए जाते हैं? Chloroplast पाए जाते हैं, ठीक है। और ये ही क्या होते हैं? Photosynthesis के साइट होते हैं, यानी कि यहीं पे क्या होता है? Photosynthesis प्रोसेस जो है अकर होती है, ठीक है। They occupy the space between these epidermis. These in the sense what? You can say upper epidermis and lower epidermis, ठीक है। लोअर एपिडर्मिस और अपर एपिडर्मिस के बीच में क्या पाए जाते हैं? मेसोफिल सेल्स पाए जाते हैं, यानी कि पैलिसेड टिश्यू पाए जाते हैं और स्पंजी टिश्यू पाए जाते हैं, और इनमें क्या होता है? Chloroplast पाए जाते हैं। क्लियर है बातें, ठीक है। इन्हीं में Chloroplast पाए जाते हैं, यानी कि Photosynthesis कहाँ अकर होती है, तो आप कहोगे सर मेसोफिल सेल्स में होते हैं, ठीक है। मेसोफिल सेल्स में होते क्यों हैं? कहोगे यहीं पे क्या पाए जाते हैं? ग्रीन कलर्ड पिगमेंट्स पाए जाते हैं, that is chloroplast पाए जाते हैं। क्लियर है बात। चलिए, यानी आप ये भी कह सकते हो कि जो फोटोसिंथेट फोटो है ना, सिंथेटिक पिगमेंट जो होते हैं ना, वो किसमें पाए जाते हैं? मेसोफिल सेल्स में पाए जाते हैं। चलिए, the complete process of photosynthesis, photosynthesis की कंप्लीट प्रोसेस जो है, ठीक है, है ना, यानी कि लाइट फेज और डार्क फेज कहाँ पे होता है? इनसाइड द Chloroplast, यानी कंप्लीटली Photosynthesis किस में अकर होती है? आप कहोगे Chloroplast में अकर होती है, ठीक है। क्यों अकर होती है? तो आप कहोगे यहीं पे ग्रीन कलर्ड पिगमेंट पाए जाते हैं, ठीक है, है ना, जो क्या करते हैं? विजिबल लाइट को ऑब्जर्व करके उसका क्या करते हैं? ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करते हैं, किस लिए? Photosynthesis के लिए। क्लियर है बात। यानी कि ये दो फेज जो आप देख रहे हो, लाइट फेज और क्या डार्क फेज। लाइट फेज कहाँ होता है? Grana में होता है। डार्क फेज किस में होता है? Stroma में होता है, ठीक है, समझ रहे हो आप, है ना। Grana में क्या होता है? Grana में क्या होता है? आप कहोगे सर लाइट फेज होता है, और ये जितने भी आप प्रोटीनी जीनियस मैट्रिक्स देख रहे हो, ठीक है, इन सबको हम लोग क्या कहते हैं? Stroma कहते हैं। और यहाँ पे कौन सा होता है फेज Photosynthesis का? डार्क फेज होता है, यानी कि रात में भी Photosynthesis होती है।
ठीक है, और दिन में भी होता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ प्लांट जो है रात में ही अपना भोजन, सॉरी दिन में ही अपना भोजन बनाता है और रात को नहीं बनाता, ठीक है, यानी कि दोनों फेज में Photosynthesis होती है। कैसे होती है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, जहां आपको बताई जाएगी मैकेनिज्म ऑफ Photosynthesis. और छोटी सी अपील, आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट्स भी करें, ठीक है, सब्सक्राइब भी करें अगर आप न्यू हैं इस वीडियो में तो, और बेल आइकन को भी हिट करें ताकि जो भी नोटिफिकेशन है आप तक पहुंचती रहे वीडियो की, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें जो इस लॉकडाउन में स्टडी नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, आप उनके पास भी क्या करें, शेयर करें, ठीक है। Thank you, see you in next video, bye bye, take care.